वाट इस जब गाइस गाल कम बैक टूट से आतो और क्या हाले तुम सब के खोब तुम सब पढ़ियाई होंगा तो आज वो दिन आ गया है जिसका आप सब को बेस अबरी से इंतजार था आज मैं एक्सलेंग करूंगा हैंटाई मेरा मतलब दकेस स्टाडियो वेनिटास के सिजन वन का लास्ट एपिसोड रहसे दूस का सिजन टू भी है लेकिन वो आएगा यह नहीं आप पर डिपेंड करता है क्योंकि इस वीडियो पे है लाइक एम जो है हंड़िट लाइक्स का जैसे ही लाइक एम पूरा होगा सिजन ट इतने ज्यादा करीब हैं कि तुम सब्स्राइब करोगे और वन के हो जाएंगे लेकिन नहीं होता ट्राइ करके देखो अब बक्षोद्य को बंद करते हुए एट्स जंप इन दा वीडियो तो एपिसोड के स्टार्टिंग में दिखाते हैं वेंटास और जरने घर जा रहे ह इस उनके वेंटास पूषता है मकसद कैसा मकसद और वो अपना पूरा प्लैन में इनटास को बता देए इस उनके वेंटास असता है और आगे कहता है फिर भी मैं है रान हूँ कि लुका ने तुम्हें आने दिया के यह सच में ठीक है लेकिन जेन ने उसे कोई जवाब नही क visitaq रखे केती है पर तुम्हें कैसे पता और तभी वेनटास भागना हो उस होटल में जा जाता 조मा रहते हैं । लगाता है लेकिन आपकी अपनी जगा पे सोया हुआ रहता है आगे वही सिन दिखाते हैं जभ रूथवान नायका कहा जाता है और कहता है क्या तुमने उसे मार क्यों नहीं कि जवाब में रूठवन कहता है मेरा मन बदल गया जो उस इंसान की चिंता है कि क्यों वो अपने साथ एक आर्चिविस्ट को रखे हुए है तक इसका इस्तमाल करना ही सही होगा ये बस एक बच्चा है हम जब चाहें इसे मार सकते है वापस प्रेजेंट में आते हैं और जेनने को दिखाते हैं वो सोचती है वेंटास ऐसे क्यों भागा अगर वो अभी तक नहीं आया तो शायद मुझे जाना शाहिए और तब ही वहाँ पर रूठवन आ जाता है जिसके जवाब में रूठवन कहता है एक ज़रूरी काम था जो मुझे पूरा करना था तो मैंने सोचा मैं आके देख लूँ क्या ये तुमने किया जेन ने तब भी जेन माफी मांगने लगती है और वह से जान लगते हैं आगे सीन चेंज होता है और डांटे और डोमी को दिखाते हैं जो वेंटास और जेनों को धुण रहे हैं लेकि जो कहीं पर बैट के कुछ पढ़ा रहा है तभी वहां Oliver आता है और कहता है मैंने सुना तुम छुपके से कुछ खोजरु हो जिसनकर ओरन कहता है मैं छुपकर नहीं कर रहा मैं तो बस इतहास पढ़ा रहा हूं इनसान को और वैंपार्स का इतिहास तब यह अभी ही क्यों जिस तुम चर्च के चैसर्स हो, एक एमपार हर्टर्स जो बहगवान के लिए काम करते हैं, अगर उपर वाले लोगों को ये बात पता चली, तो तुम्हें खत्रा माना जाएगा, और बुरे से बुरा तुम्हारी फैमिली को चौट पहुचाएंगे, ये सुनकर रोलन कहता है, कहो ये ओलिवर, आप जानते हो ना, मैं कैसे इनसान हूँ, मैं सिर्फ वही मानता हूँ, जो मुझे सही लगता है, वापस नोयर वेंटास को दिखाते हैं, और वहाँ पे एक खिड़की से डांटे आता है, और वो कहता है, कुछ चौका देने वाला सामने आया है, वो बीस जिन बालों से ढखा हुआ है, और उसके पीट पर कही सारी काली लाइन्स भी है, 18th century के दोरान, जेवर्डन में सो औरते और बच्चों को चीर कर मार दिया गया था, तब बीस्ट आफ जेवर्डन का कहर लोगों में फैला, तब ही डांटे कहता है, अब तक कुछ साफ नहीं कि व वही 18th century वाला बीस है, जिसके जवाब में डांटे कहता है, सच कहूं तो बता नहीं सकता, लेकिन इस महीने 5 शरीर सामने आये हैं, सभी लोगों को अलग तरह से मारा गया है, कुछ के शरीर भी फार गये हैं, तब ही वह एंटास पूछता है, 18th century जैसे, डांटे आगे कहता हाँ, और इस बीस को लोगों ने देखा भी है, तो तुम क्या करोगे वेंटास, इसके जवाब में वेंटास कहता है, मैं खुच जा कर देखूंगा, कि वो कर्स पीर है या नहीं, वो नोय से पूछता है, तुम क्या करोगे, इसके जवाब में नोय कहता है, मैं क्या होनी है तब ही नोई सोचता है ये बुरा हुआ वेंटास के खून की घुश्बू इतनी अच्छी है मैं बात सही से समझ नहीं पा रहा है तब ही नोई का फ्लेश बैक दिखाते हैं जहां उसका टीजर कहता है नोई तुम्हारी पावर से तुम लोग के खून पीके उनकी आद कमाल की है शायद इसलिए तुम्हारा ऐसा बरताव है तब ही येंटास कहता है क्या तुम लड़ना चाहते हो इसके जवाब है नोई कहता है ये तारीफ है और नोई सोचता है मैंने गर गर कर दिखाती है तब भी हमिन इस सीजन का रीकैब दिखाते हैं और सुबह हो जाते हैं वेंटास वापस आता है और देखता है नौए पहले से ही तियार बैठा है और वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं रास्ते में जाते हुए यह ऐसा चेहरा क्यों बना रहा है लड़ना है क्या इसके जवाब में ना तुम दिल्चस्प इनसान हो यह सुनके वेंटास कहता है खून चाहे कैसे भी निकले क्या तुम्हारी एर्चिवस्ट पाउर से हर वक्त यादे देख सकते हूं इसके जवाब में नोई कहता है नहीं यह बस आम एंपायर जैसा ही है यादे देखने के लिए तुम्हें नस接 से ही खूंड पीना होगा यह सुनके वेंटास कहता है अगर अगली बार मुझे चोट लगे तुम्हेरे कपडों पर लगा खूंड पी ले ना और यहां जीजए। अब वक्त आ गया है यहाँ जे रोडन में मेरे बदले का गाना हर जमीन पर बज़ेगा और यहीं पर सीजन वन और एपिसोड टुएल खतम हो जाता है आपको यह एपिसोड कैसे लगा कमेंट बोक्स पर ज़रूर बताना और लाइक एम पूरा कर दो तब इसका सीजन टू आएगा सो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन बाई